प्यार्थियो इस हफते असी निजी चिठी लिखन दा अबियास करांगे असी चिठी किस तरीके न लिखनी है उस बारे विचार करांगे निजी करेलू चिठी लिखन तो पहला तुसी कुझ खास गला याद रखनियां हन नमबर एक, चिठी लिख दे समय ये सोचो के जिसनों चिठी लिख रहे हो उत्तु हाड़े सामने बैठा बैठी है तो हाड़े शब्दाविच अपनत होनी चाहिदी है बनावती पन नहीं नमबर दो तो हाड़ी शब्दावली सरल सपष्ट अतेशुद्ध होनी चाहिदी है चिठी विच तुसी आपणिया गल्लानू दोहरावणा नहीं है तुसी तुक्वे मुहावरेयां दी वर्तों कर सकदे हो नमबर पंज हाथ नाल लिखी चिठी टाइप किती चिठी नालों वदेरे प्रबावशाली हुंदी है क्योंके लेखक दे हत्था नाल लिखे शब्दाविच ओदे व्यक्तित्वदा लिशकारा पेंदा है नमबर छे सब तो खास गल तुसी चिठी खब्बे बासे तो शुरू करनी है आओ चिठी लिखन दा तरीका विचार ये प्रिख्या पवन डैश डैश किंदर कॉमा डैश डैश शहर मिती तुसी मिती एथे भी लिख सक दे हो मिती लिखन दा ये सई तरीका है ती मार्च दो हजार एक्की सतिकार योग माता जी उस्तो बाद चिठी दी समगरी उस्तो बाद तुसी मिती नीचे भी लिख सक दे हो एत वाड़ी अपनी मर्जी है उस्तो बाद तुसी त्यान रखना है के चिठी किसनू लिख रहे हो जिवें एथे माता जी है ता तो हड़ा सपुत्तर जा सपुत्तरी जे दादा जी है जा दादी जी है ता तो हड़ा पोता जा पोती इना गल्ला दा तुसी त्यान रखना है उस्तो बाद अपना ना और निजी चिठी विच टिकट बनावना नहीं पुलना इस दा एक आंक हुंदा है पता टिकट ए छोटिया छोटिया गल्ला तुसी याद रखनिया हन विद्यार्थियों विचारे गए तरीक्य अनुसार निजी चिठी लिखन दा अभियास करणगे तुसी इस गल्लनू हमेशा याद रखना है के सिरफ निजी चिठी दे अंत विच टिकट बन दी है चिठी लिखन दा सब तो सोखा तरीक्य तो हाड़े नाल विचारे आ गया है आओ हुण अभियास लई चिठी दसिये अपने पिता जी नू चिठी राही लिखो के दस्वी पास करण तो बाद तुसी की करना चौन दे हो तुसी ये चिठी उपर विचारे गए तरीक्य अनुसार ही लिखनी है तानवाद